ओम श्री महालक्ष्मी नमः। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे धनतेरस और दीपावली के दिन सरल और बिल्कुल आसान द्वार पूजन किस प्रकार से किया जाता है। घर का मुख्य द्वार ही वह स्थान होता है जहाँ से माँ लक्ष्मी प्रवेश करती हैं। दीपावली के दिन हम सभी माँ लक्ष्मी के प्रवेश के लिए, माँ लक्ष्मी के आगमन के लिए द्वार का पूजन अवश्य ही करते हैं, ताकि द्वार पर सकारात्मक ऊर्जाओं का वास हो और माँ लक्ष्मी सदैव हमारे घर में विराजमान रहें। इसके लिए अनेक प्रकार से हम द्वार का पूजन करते हैं, लेकिन आज जो विधि मैं बता रही हूँ यह बहुत ही सिंपल, सरल और आसान है। इसे कोई भी बहुत ही आसानी से कर सकता है। इसके लिए किन किन सामग्रियों की ज़रूरत होगी? तो दोस्तों इसके लिए थोड़े से पुष्प, दो दीपक दीपक हमने देखिए तिल के तेल के लिए हैं और दीपक में थोड़ी सी हमने हल्दी डाली है, दो दो लौंग दोनों दीपक में लिए हैं और थोड़ा थोड़ा हम शक्कर डाल देंगे। शक्कर अभी हमने नहीं डाला है। इसके अलावा अष्टगंध, पीली चंदन, हल्दी और रोली लिया है। अब रोली को गंगा जल से हम इस प्रकार से घोल लेंगे ताकि स्वास्तिक बनाना आसान हो जाए। दोनों ही तरफ हम फूल का आसन दे देंगे। आप चाहें तो फूल का आसन नहीं दे करके चावल का आसन भी दे सकते हैं। इससे माँ लक्ष्मी बहुत अधिक प्रभावित होती हैं। देखिए द्वार को जितनी अच्छी तरीके से आप पूजन करते हैं ना, उतना ही ज़्यादा आपका जो पूजन प्रक्रिया होती है वह सफल होती है, प्रभावशाली हो जाती है और ऊर्जा जो है ना बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती है। मुख्य द्वार से ही कोई भी शुभ या फिर अशुभ जो भी ऊर्जाएं होती हैं वह आपके घर में प्रवेश करती हैं। इसलिए द्वार पूजन बहुत ज़रूरी होता है। द्वार पूजन से पहले ही अपने मुख्य द्वार को आप बहुत अच्छी तरह से साफ कर लें और स्वयं करें। घर में जो भी आया मेड रहती है उनसे साफ ना करवाएं। इसके अलावा द्वार पूजने से पहले आपको यह भी याद रखना है कि द्वार पर यानी कि जो आपकी चौखट होती है वहाँ पर गंगा जल के छींटे और इसके साथ ही गंगा जल में थोड़ी सी हल्दी डाल दें, उसके छींटे अवश्य लगाएं जिससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो। हल्दी से माँ लक्ष्मी बहुत अधिक प्रभावित होती है और मंगल कामना इससे होती है। अब हम स्वास्तिक बनाएंगे। स्वास्तिक को बहुत ही अच्छे से बनाएंगे क्योंकि स्वास्तिक जितना साफ और सुंदर बनेगा उतना ही ज़्यादा इसका प्रभाव होता है। देखिए बहुत लोग स्वास्तिक तो बनाते हैं लेकिन बस बना लेते हैं, जिससे स्वास्तिक में ऊर्जाएं जो होती हैं ना वो कटती हैं। यदि सही ढंग से स्वास्तिक ना बना हो तो ऊर्जाएं उसमें बिखरती हैं। इसलिए स्वास्तिक पूरा बनाना है, साफ और सुंदर बनाना है।
स्वास्तिक बनाते समय पूरा बनाना है। स्वास्तिक के दोनों ही तरफ आपको दो दो लकीरें खींचनी है। यह लकीरें नीचे से ऊपर की ओर जानी चाहिए, ना कि ऊपर से नीचे की ओर। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे जितने भी वीडियोस आएंगे उनके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाएंगे। अब स्वास्तिक के ऊपर हम थोड़ा सा पुष्प का आसन देंगे या फिर आप चाहें तो चावल का आसन भी दे सकते हैं। इसके ऊपर हम दीपक को प्रज्वलित करेंगे। माँ लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए, लक्ष्मी साधना के लिए दीपक जब भी रखें तो दीपक का मुख उत्तर दिशा की तरफ रखें। दीपक को कभी भी फर्श पर सीधे तौर पे नहीं रखा जाता है। अब दीपक का पूजन कर लेंगे तो दीपक में भी हल्दी, चंदन, अष्टगंध का हम तिलक करेंगे। दीपक में दो लौंग हमने पहले से ही डाल रखे हैं। इसके साथ ही दीपक में थोड़ी सी हम शक्कर भी डाल देंगे और अब हम दूसरी तरफ भी द्वार का इसी प्रकार से पूजन कर लेंगे। द्वार पर जितनी अच्छी खुशबू होती है उतना ही ज़्यादा माता रानी आकर्षित होती हैं, माँ लक्ष्मी आपसे प्रभावित होती हैं। इसलिए द्वार को दीपावली के दिन खास कर आपको जब जल छिड़कें तो उसमें थोड़ा सा इत्र, गुलाब का इत्र डाल करके छिड़कें, जिससे द्वार पूजन बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हो जाती है। यह वह प्रक्रिया है जिससे माँ लक्ष्मी बहुत ही जल्द प्रसन्न होती हैं। माँ लक्ष्मी को गुलाब के इत्र बहुत ही ज़्यादा प्रिय माने जाते हैं। इसलिए यदि आप द्वार पर प्रतिदिन, जो भी व्यक्ति प्रतिदिन द्वार पर इत्र का जल छिड़कते हैं या फिर गंगा जल में थोड़ा सा हल्दी मिलाकर और कच्चे दूध मिलाकर छिड़कते हैं, उनकी पूजा बहुत जल्द स्वीकार की जाती है। दूसरे दीपक को भी हम इसी प्रकार से इसके ऊपर हम आसन जमा देंगे। अब हम बनाएंगे लक्ष्मी जी के चरण पादुका। वैसे तो बाजार में बनी बनाई मिलती हैं, लेकिन आपको स्वयं बनानी चाहिए और ख़ासकर कुमकुम से या फिर हल्दी से। मैं कुमकुम का इस्तेमाल करके बना रही हूँ। तो कुमकुम को मैंने गंगा जल से घोल करके पहले से ही रख लिया है और उसमें थोड़ा सा हमने इत्र डाल दिया है। माँ लक्ष्मी की चरण पादुका जब भी आप दीपावली में बनाएं या फिर धनतेरस के दिन आप बना रहे हों तो विशेष तौर पे ध्यान रखें, आप उसमें गुलाब जल डाल सकते हैं या फिर गंगा जल डाल सकते हैं या आप चाहें तो इत्र डाल सकते हैं। अब सबसे पहले हम दीपक को प्रज्वलित कर लेते हैं और दीपक प्रज्वलित करते समय इस मंत्र का भी आपको ध्यान अवश्य करना है, इस मंत्र का जाप करना है। उसके बाद ही दीपक को आपको प्रज्वलित करना है। दीपक प्रज्वलित करते समय आपकी जो भी मनोकामना है, जो भी इच्छा है, वह उस समय जरूर बोलें। शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदां शत्रु बुद्धि विनाशाय दीपम ज्योति नमोस्तुते।
हे दीपक, आपको हमारा कोटि कोटि नमस्कार है। आप सभी प्रकार के बाधाओं को दूर करने वाली हो। आपके आगमन से हमारे घर में खुशियाँ आती हैं। आपको हमारा बारंबार नमस्कार है। हमारी पूजा को आप स्वीकार करें। इसी प्रकार से हमें लक्ष्मी जी के चरण पादुका का भी पूजन करना है। ये देखिए, मैंने चरण पादुकाएं बनाई हैं और उसी हल्दी कुमकुम से अच्छी तरह से सजा लिया है। दोनों ही तरफ संपूर्णता के लिए दो दो लंबी लंबी लकीरें खींची हैं। चरण पादुका बनाने के बाद आपको अच्छे से उसे सजाना है। माना जाता है जिस घर में चरण पादुकाएं बनाई जाती हैं, घर में प्रवेश करते हुए उस घर में माँ लक्ष्मी अत्यधिक प्रसन्न होती हैं और प्रवेश बहुत ही जल्द करती हैं। बहुत ही सरल विधि के द्वारा आप इस प्रकार से द्वार पूजन कर सकते हैं। इसमें किसी भी प्रकार की कोई झंझट भी नहीं है। इसके अलावा आपको इस दिन अपने मुख्य दरवाजे पर तोरण जरूर लगाना है। तोरण आप किस प्रकार से बना सकते हैं, लक्ष्मी तोरण किस प्रकार से बनाया जाता है जो कि धन और संपदा को देने वाली होती है, उसका वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर रखा है, तो आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद है आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत अधिक पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो, थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में हम नई जानकारी के साथ फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।